नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है रूप हूँ और आप सभी का स्वाव करता हूँ हमारी यूटूप चाहिए पर आज मैं बात करने वाला अपाचे आरार 310 बारे में फाइनली टीवी एस की जो फ्लैक्शिप बाइक है उसका बीएस मोडर लांच हो चुका इंडिन मार्केट में और इसमें छोटे मोट अपडेट नहीं काफी अच्छे अच्छे अपडेट आपको इस गाड़ी में देखने हूँ मिलता है तो आपको नया क्या देखन जो फ्लैक्शिप बाइक है तैडिस टीपेस अपाचे आरा 310 के उपर फाइनली अपडेट दे दिया है इस गाड़ी के अपडेट आपको इंजिन वाइस तो जादे नहीं देखने हूँ मिलता है लेकिन उसके अराब बहुत सारे अपडेट आपको इस गाड़ी में देखन हुआ हुआ है वह बीए 6 कंप्लाइन इंजिन देट इस 312.2 सी सी का सिंगर सिलेंडर लेकुड कूल इंजिन मिलता है जो की पाउर आपट अगर बीए 6 के मॉडल की बात की तो पाउर आपको 0.5 बहप जादा देखने हुआ हुआ है डाट इस 33.5 बहप का पाउर पूर बात कुरो अगली अपडेट के जो आपको एक दम नए देखने हुआ मिलता है वह इसके चार राइडिंग मोड यह साग इसमें चार राइडिंग मोड देखने हुआ है स्पोर्ट ड्रैक अर्वन और अब आपको देखने को मिलेगा है जो आपको स्पोस्टन ट्रेक वाले जो मौट देखने को मिलता है उसमा अबwarm और इसका पॉल-णे्र manOK vier equival यूज़ सकते हैं तो इस गाड़ी का पावर स्वाड़ कट डॉड़न हो जाता है जिसमें आपको हाइच स्पीटिंग करने में रोकता है जो कि बहुत अच्छी चीज़ है क्योंकि हाइच स्पीटिंग करने जाएंगे तो दैन अगेञ इस लिप करने का प्रॉब्लम रहता है कुछ भी हो सकता है आप करने जाए शाल स्लिप हो जाए यह सारी चीज़ से बचने के लिए पावर को रेस्टिट करा गया है उस आरिप्यम पर अगर दो मोड्स लेट कर तो अर्बन और रेन रेस्ट जो दोसरे मोड है उसमें तापको फुल पोटेशियल मिलेगा आपको फैसिलिटी है ग्लाइड तुरू ट्राफिक लाहाई गियर पर होते भी आपकी गाली नौकिंग नहीं करेगी इस गाड़ी की जो एबीस की सेंसिटिविटी है वो भी राइडिंग मोड के इसाब से चेंज होती रही जो कि मुझे काफी अच्छी टेक्नोलेजी लगी देखू तो टीवेस के जो राइडिंग मोड से ज्यादा बैटर है अब बात करो अगले चीज़कार में जो आपको नया देखने हूं मिलता है अपाचे आरा 310 बीए 6 मोडल में दैट इस 5 इंच का टी एफटी स्क्रीन फाइनली आपको फुली टी एफटी स्क्रीन मिलता है पहले जो था वह आप तो डीजीटल इंच्रुमेंटेशन आप आपको टीफी स्क्रीन मिलता है जो कि बहुत अच्छा है वर्टीकल में आपको देखने हूं मिलता है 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 लौट अफ इंफो में इसमें स्मार्र करनेट्चिविटी आपको दिखने हैं जो आप अपने मोगा से connect कर सकते हैं और कोई भी call या message आता है तो वह आपको सामने display करेगा apart from that इसमें turn by turn navigation का भी facility है मतलब बहुत सोच के TVS ने इस चीज को update किया मेरे को सही लगा easily आप RC390 को तो आराम से टकर देती है क्योंकि RC390 में अगर इंस्ट्रूमेंटेशन देखेंगे तो fully digital इंस्ट्रूमेंटेशन है TFT वाला अभी तक नहीं आया B6 model में लेकिन अपाची ने finally crack कर केस में आपको TFT screen देता है apart from जो basic आपको inputs देखने को मिलता है वो तो सारी मिलते ही मिलते है आपको इसके इंस्ट्रूमेंटेशन में देखने को मिलता है प्लस अगर आप राइडिंग मोड चेंज करते है तो इसका जो screen theme वो भी change होता रहता है तो आपको refresh feel कराता रहेगा अगर sport category लेते तो sport में अलग आपको इंस्ट्रूमेंटेशन के design देखने को मिलता है रें करेंगे तो रें का design अलग देखने को मिलता तो आपको theme नाया मिलता है तो आप बोर नहीं होंगे जल्दी के जो कि मुझे बहुत अच्छा लगा, ऐसा होना भी चाहिए, चीजे चेंज होते रहे तो गाड़ी को देखने में चलाने में ज्यादा मज़ा आता है, अगली चीज की बात करो, अपाचे आरा 310 BA6 के बारे में, वो है इसका मिस्चिलीन का टायर, येस, फाइनल ये आपको प्रायर आपको देखने में मेलता है, जो कि हाई- đã आटी में देखने में मिलता, वू टायर आपको इस गाड़ी में देखने में मिलता, जो कि वीट सर्फस में बहुत अच्छा देता है, ये पलस आपको ड्राय निकरा सेम वही दिया गया है अब बात आती ही प्राइजिंग की तो कंपनी ने इसमें प्राइजिंग कितना आड़न किया है तो फ्रेंट्स सोलह हजार रुपए एक्स्रा एड़न किया है फॉर इस लॉट फीचर्स लाइक आपको मिलता है राइड बाइज थ्रॉटल ग्लाइड थ्रू ट्राफिक न्यू टी एफ्टी स्क्रीन आपको बीए सिस कंप्लाइन इंजिन देखने को मिलता है प्लस चार राइडिंग मोड्स देखने को मिलता है अब को टायर देखने को मिलता है मतला है लेकिन 16,000 रुपए ही ज्यादा बढ़ाया है मैं बात को इसके एक्स्राइड प्राइड रखा है और अगा आप आप लेने जाएंगे तो और मॉस्ट बीस परसेंट और एडड कर दीजे तो इसका आंड़ोड प ये में बात कोट दो कलर को मिलता है इक опять वक में बात करता है और श्यान फेर अचेट ड साचाव मिलता है बात कर थे कि तो कैखने को में मिलता है आपको सब्सक्राइड लेक देखने को बंगे बात को पीछ दो धो मैं बात को देखने और ये गाड़ी एसी नहीं एकप भले फील छोटी गाड़ी हो के देती है लेकिन लिटरली इसे बैट हो गया ना बड़ी बाई का फील आएगा तो overall conclusion यह है कि गाड़ी आप बहुत अच्छी value for money हो जाती है इस गाड़ी का power थोड़ा कम है KTM से लेकिन आप मुझे ऐसा लग रहा है कि इसकी facilities ज्यादा होने के क अच्छ लग है तो प्लीज लाइक करना ने होतों सब्सक्राइब और अचले है तो प्लीज शेर करना और इस गाड़ी से लेटेट को भी सवास हो जाओ कुछ भी हो तो प्लीज यह जो इंस्टार्याम को जो हैं इसको follow करिए within 24 hours within 48 hours अगर आपने मैसेज किया तो में reply दे द हुआ